गुड मॉर्निंग फिफ्थ क्लास बेटा हमने EVS में चैप्टर नंबर 15 एंड 16 लाइव क्लास के टाइम पर ऑलरेडी रीड कर लिया था, ठीक है? तो इसके जो वर्ड मीनिंग्स थे, जो भी आपके अकॉर्डिंग हार्ड वर्ड्स थे, उसके मैंने मीनिंग्स लिख दिए हैं तो आप उसे देख लीजिएगा। आपको नोटबुक में करने की ज़रूरत नहीं है, बस आप चैप्टर की रीडिंग करेंगे तो वैसे वैसे जो भी आपको हार्ड वर्ड्स लगेंगे उसके मीनिंग्स मैंने ऑलरेडी लिख दी है, तो आप चैप्टर की रीडिंग आराम से कर सकेंगे। तो अभी इस वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 15 और 16 का एक्सरसाइज पार्ट डिस्कस कर लेंगे, जिसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, तो आप उसमें से अपना होमवर्क कंप्लीट कर लेना, ठीक है। तो सबसे पहले हम चैप्टर नंबर 15 की एक्सरसाइज की बात करते हैं। चैप्टर नंबर 15 हमारा था ईट व्हेनेवर यू वांट, जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था कि कैसे हम लोग फूड को प्रिजर्व कर सक, कर सकते हैं, स्पॉयल होने से बचा सकते हैं, है ना, यानी कि ख़राब होने से हम कैसे कैसे बचा सकते हैं। तो इसमें हमने बहुत सारे वेज पढ़े थे जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो अभी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं इसका एक्सरसाइज पार्ट। तो देखो, फर्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, write the names of three essential items required to preserve edible items. तो हमें थ्री ऐसे आइटम्स बताने हैं जो कि एडिबल आइटम्स को प्रिजर्व करने के काम आता है, यानी बचाने के काम आता है। तो हम कैसे बचा सकते हैं फूड? या तो हम उसमें शुगर ऐड कर दें, या फिर हम सॉल्ट ऐड कर दें, या फिर हम सिट्रिक एसिड ऐड कर दें, ठीक है। शुगर मीन्स चीनी, सॉल्ट मीन्स नमक। तो होता है ना, जैसे कि मान लो कि हमें पिकल को बचा के रखना है तो हम उसमें बहुत ज़्यादा तेल डाल सकते हैं, नमक डाल सकते हैं, जिससे कि वो काफ़ी दिन तक चले, ठीक है। जैसे हमें जैम है उसको प्रिजर्व करके रखना है तो हम लोग उसमें शुगर ऐड कर देते हैं, जिससे कि वो ज़्यादा टाइम तक चले, ख़राब ना हो। तो इस तरह हमने थ्री आइटम्स लिख दिए। सेकेंड क्वेश्चन हमसे पूछा है, which things are use to preserve lime pickle. Lime pickle को प्रिजर्व करने के लिए यानी बचाने के लिए हमें कौन-कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तो हम लिखेंगे salt and sugar. Third question है, what would you do to prevent food from being left over और वेस्टेड। यानी कि अगर हम चाहते हैं कि खाना जो बचा हुआ खाना है वो वेस्ट ना हो और खाना बचे ही ना, तो हमें क्या करना चाहिए। We should take only that much amount quantity of food in our dish we want to eat. Also also food should be taken in a proper way by sitting. तो हमने क्या आंसर किया, हमने ये आंसर किया कि हमें उतना ही क्वांटिटी में खाना लेना चाहिए अपने प्लेट में जितना कि हम लोग खा सके, जितनी हमें भूख हो, ठीक है। हमें ये नहीं कि हम अननेसेसरी का डाले जा रहे हैं, एक साथ ही बहुत सारा डाल रहे हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए हमें, ठीक है। हमें थोड़ी क्वांटिटी में ही फूड अपने प्लेट में लेना चाहिए, साथ ही साथ हमें खाने को अच्छी तरह बैठ के ही खाना चाहिए, ठीक है। क्योंकि होता है हम कई बार खड़े खड़े खाते हैं तो हमारा खाना गिर जाता है, तो वो वेस्ट हो जाता है। तो इस तरह हमें बैठ के खाना चाहिए।
एग्जामिनेशन टाइप क्वेश्चंस में फर्स्ट क्वेश्चन है write the method of preservation for each of the following items. यहाँ पर हमें कुछ एडिबल आइटम्स दिए हैं। Edible items in the sense कि ऐसे आइटम्स जो हम खा सकते हैं उसे हम एडिबल आइटम्स कहते हैं। तो यहाँ पर हमें कुछ एडिबल्स आइटम दिए हैं और हमें कहा गया है कि हम इनको प्रिजर्व कैसे कर सकते हैं, है ना, बचा के कैसे रख सकते हैं ताकि वो ख़राब ना हो। तो हम ग्रीन पीस जो हरे मटर होते हैं उसको कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं, हम उन्हें रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर सकते हैं। जिंजर को कैसे कर सकते हैं हम प्रिजर्व, हम उसको पहले सनलाइट में रखेंगे और फिर हम उसको रेफ्रिजरेटर में रख देंगे तो उससे लंबा चलेगा। मैंगो को क्या कर सकते हैं, मैंगो को हम लोग पिकल के तौर पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। क्लस्टर बीन्स को हम सनलाइट में ड्राई करके यूज़ कर सकते हैं। पोटैटो को हम क्या कर सकते हैं, उसको भी हम सनलाइट में ड्राई करके उसके चिप्स बना के यूज़ कर सकते हैं, तो वो लंबे टाइम तक चलेगा। फिर देखो इसमें भी हमसे वही कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। यहाँ पर हमें एडिबल आइटम्स दिए हैं और हमसे पूछा गया है कि हम इन्हें प्रिजर्व कैसे कर सकते हैं। तो हमने देखो यहाँ पर जैम दे रखा है, तो जैम को कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं, उसमें शुगर ऐड कर दो और एयर टाइट कंटेनर में रख दो। फेनुग्रिक को कैसे कर सकते हैं हम लोग, इसको भी हम लोग सनलाइट में ड्राई कर सकते हैं। फेनुग्रिक क्या होता है, यानी कि जीरा। पोटैटो चिप्स, उसको भी हम सनलाइट में ड्राई कर सकते हैं। ब्रेड को हम रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर सकते हैं और अनियन को हम सील करके रख सकते हैं और उसको स्टोर कर सकते हैं रेफ्रिजरेटर में। तो ये हो गए। फिर देखिए हमसे यहाँ पर फिर से कुछ एडिबल आइटम्स दे रखे हैं और हमसे पूछा गया कि हम इसे कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं। तो ग्रीन वेजिटेबल्स को हम रेफ्रिजरेटर में रख सकते हैं, बटर को हम प्रिजर्वेटिव्स डाल सकते हैं यानी केमिकल्स डाल सकते हैं जिससे बटर ख़राब नहीं हो। कर्ड को हम लोग रेफ्रिजरेटर में रख सकते हैं और मैंगो पिकल में हम लोग ऑयल डाल के रख सकते हैं, ठीक है। आम के अचार में हम ऑयल डाल देंगे अगर अच्छे अमाउंट में तो वो ख़राब नहीं होगा। फोर्थ क्वेश्चन है what can be done to avoid food wastage during wedding receptions, यानी कि अगर हमें जो हम लोग के शादी वगैरह होते हैं उनमें जब हम खाना रखते हैं तो हम हमारा खाना जो है वो वेस्ट ना हो तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। तो हमने फर्स्ट पॉइंट लिखा by taking limited food food in our dish, हम अपने प्लेट में कम खाना लें, ठीक है, जितना हमें ज़रूरत हो उतना ही लें। सेकेंड है eat food in a proper way by sitting, बैठ के अच्छी तरह खाना खाएं। थर्ड है by inviting fixed people at the wedding, हम लोग पहले से ही ये तय कर लें कि हम लोग शादी में कितने लोगों को बुलाने वाले हैं तो हम खाना भी उतने लोगों के हिसाब से बनाएं। फोर्थ है by limiting the variety of food, और हम ज़्यादा वैरायटी नहीं रखें क्योंकि जब हम ज़्यादा वैरायटी रखते हैं तो क्या होता है, फूड काफ़ी वेस्ट होता है, तो हम लिमिटेड वैरायटीज़ रखें, ठीक है, और वही सर्व करें लोगों को, फालतू दिखावे में नहीं जाएँ। फिफ्थ है which methods do we adopt to preserve food for a long time, अगर हम लंबे समय के लिए खाने को प्रिजर्व करना चाहते हैं तो हम क्या-क्या मेथड यूज़ कर सकते हैं। तो हमने लिखा कि हम मुरब्बा बना के रख सकते हैं, उसमें शुगर डालो और मुरब्बा बना के रख दो, या फिर अगर वो पिकल है तो उसमें सॉल्ट डालो, विनेगर डालो और ऑयल डाल दो। फिर हम लोग उसको सनलाइट में ड्राई कर सकते हैं, हम लोग उसे वैक्यूम पैक कर सकते हैं, मतलब कि उसको एयर टाइट कर सकते हैं ताकि उसमें हवा नहीं जाए।
बाय यूजिंग केमिकल रिएजेंट्स हम केमिकल्स यूज़ कर सकते हैं। स्टोर इन रेफ्रिजरेटर हम रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर सकते हैं। तो ये हुआ हमारा चैप्टर नंबर फिफ्टीन का क्वेश्चन आंसर। फिर हमने पढ़ा था chapter number sixteen our pride, जिसमें हमने डॉक्टर विक्रम साराभाई के बारे में पढ़ा था, होमी जहांगीर बाबा के बारे में पढ़ा था, जीजाबाई के बारे में पढ़ा था, फिर हमने भीमराव अंबेडकर के बारे में पढ़ा था and last but not the least हमने पंडित मदन मोहन मालवीय के बारे में पढ़ा था। तो इसके भी मैंने वर्ड मीनिंग्स लिख दिए हैं, ठीक है, ताकि जब आप लोग चैप्टर की रीडिंग करें तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो। तो अब हम इसका एक्सरसाइज पार्ट डिस्कस करते हैं। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, name the university which was established by Madan Mohan Malviya. ठीक है, मदन मोहन मालवीय ने कौन सी यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश की थी वो बताइए, वेयर it is situated और वो कहाँ पर है ये भी बताइए। तो हमने आंसर किया Pandit Madan Mohan Malviya establish the Banaras Hindu University. जो बी एच यू है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, वो किसने स्टैब्लिश की थी? पंडित मदन मोहन मालवीय ने की थी। और ये यूनिवर्सिटी कहाँ पर है? ये वाराणसी में। ठीक है, तो ये हमने आंसर दिया। सेकेंड है, who was the chairman of the drafting committee of our constitution. तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे? तो हमने पढ़ा था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। तो ये आंसर हुआ। फिर देखिए थर्ड क्वेश्चन पूछा गया, what was the name of Shivaji mother. तो हमने शिवाजी के मदर के बारे में पढ़ा था। तो शिवाजी की मदर कौन थी, क्या नाम था उनका? उनका नाम था जीजाबाई। फिर एग्जामिनेशन टाइप क्वेश्चंस में फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, doctor Bhimrao Ambedkar childhood was full of problems, mention the major social cause behind this. तो ये पूछ रहे हैं कि जो भीमराव अंबेडकर जी थे उनका जो बचपन था वो बहुत ज़्यादा परेशानियों से घिरा हुआ था, तो इन परेशानी का मेन कारण क्या था? तो हमने लिखा कि उन, इनकी परेशानी का मेन कारण क्या था, वो था अनटचेबिलिटी, कि जो उनको नीची जाति का मान के उनको छुआछूत के तरह से कि भाई इनको छूना नहीं है, इस तरह से बिहेव करते थे। तो इसी कारण बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई उनके चाइल्डहुड में। फिर बड़े होने के बाद तो उन्होंने उसके खिलाफ लड़ना स्टार्ट कर दिया था, है ना। तो हमने आंसर दिया, doctor Bhimrao Ambedkar faced many difficulties in his childhood, untouchability was the main social reason behind it. Second है, what lesson did you learn from the life of doctor Bhimrao Ambedkar. Bhimrao Ambedkar के लाइफ से आप क्या लेसन सीखते हैं? तो हमने लिखा, हमने हम क्या क्या सीखते हैं, we should not be silent against injustice. अगर आपको दिख रहा है कहीं पर अन्याय हो रहा है तो हमें चुप नहीं रहना चाहिए। We should oppose all social evil, जो भी समाज में बुराइयां हैं उन सबको हमें ख़त्म करने की कोशिश करनी चाहिए, उनके लिए आवाज़ उठानी चाहिए। ठीक है, we must be educated, और हमें पढ़ा लिखा होना भी ज़रूरी है।
थर्ड है from whose life do we get inspiration to make our child a true patriot किसके जीवन से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें अपने बच्चों को कैसा बनाना चाहिए? एक सच्चा देशभक्त बनाना चाहिए। तो ये हमें किसके लाइफ से पता चला था? ये हमें जीजाबाई के लाइफ से पता चला था, जो कि शिवाजी की मदर थी। फोर्थ है on which thing did Homi Jehangir Bhabha lay emphasis upon during his entire life doctor Homi Jehangir Bhabha जो थे, वो अपने पूरे जीवन में किस चीज़ पे ज़्यादा ज़ोर देते थे? तो मैंने आप लोगों को बताया था कि वो ये चाहते थे कि जो साइंस के फ़ील्ड में जो इंडिया है, वो खुद पर डिपेंड हो, ना कि दूसरे देशों पर, है ना? तो हमने आंसर किया doctor Homi Jehangir Bhabha laid emphasis on the use of Indian apparatus and instrument कि साइंस में जो भी इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ हो, जो भी चीज़ें यूज़ हो, वो सारी इंडियन हो इंडिया के द्वारा ही बनाई गई हो, उनको दूसरों पे डिपेंड रहना ना पड़े। So that India would become self dependent ताकि इंडिया सिर्फ़ खुद पर डिपेंडेंट हो, ठीक है, ना कि दूसरों पर। फिफ्थ क्वेश्चन है write a short note on the life of Madan Mohan Malviya. Madan Mohan Malviya के बारे में एक शॉर्ट नोट लिखने कहा गया है हमें। तो हमने लिखा, Pandit Malviya was a poet by birth यानी कि जन्म से ही वो एक पोएट थे और उनका पोएटिक नेम क्या था? Makarand. He decided to establish a university in Varanasi. उन्होंने ये डिसाइड किया था कि वो वाराणसी में एक यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश करेंगे और उस यूनिवर्सिटी का नाम क्या था? Banaras Hindu University. He traveled across, across the whole nation and collected approximately 64 lakh rupees. He believed that he will remain uh, he believed that we will uh, remain slaves until nationality is not assimilated in education. अब उन्होंने क्या किया था? वो पूरे अपने नेशन में घूमे थे, पूरे राष्ट्र में घूमे थे और पूरे देश में घूमकर उन्होंने 64 लाख रुपीस इकट्ठे करवाए थे ताकि वो यूनिवर्सिटी बना सके। और उनका ये मानना था कि हम लोग औरों के स्लेव रहेंगे अगर हम लोगों में देशभक्ति नहीं जागी तो। और देशभक्ति हम कैसे जगा सकते हैं? लोगों को एडुकेटेड बनाकर, यानी उनको पढ़ा लिखा कर। It will not be an exaggeration if we say that he was the teacher of the nation. और ये कहना गलत नहीं होगा कि पंडित मोहन मालवीय को टीचर ऑफ द नेशन भी हम कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि पढ़ाई हम लोगों के रगों में कौन लेकर आया, वो थे पंडित मदन मोहन मालवीय। तो ये हुआ हमारा चैप्टर कंप्लीट। मैंने आपको चैप्टर नंबर 15 एंड 16 का एक्सरसाइज पार्ट समझा दिया है। ये दोनों चैप्टर के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो आप अपने नोटबुक में कर लीजिएगा और उसे आप लर्न कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर हम लोग अपने नेक्स्ट क्लास में। Till then bye, take care.